एक बार फिर से सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। एक बार स्वागत है आपका Gyan Deep hindi चैनल पर। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं ई श्रम योजना क्या है और इसे आप किस तरह से लाभ उठा सकते हैं, तो इसके बारे में हम पूरी डिटेल वाइज बात करेंगे। तो ई श्रम योजना वास्तविक में केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई एक ऐसी योजना है जो देश में मौजूद हर एक असंगठित क्षेत्र के कामगारों का डाटा इकट्ठा रखने का कार्य करेगा। वास्तविक रूप से यह एक नेशनल डाटाबेस रहेगा जिसके अंतर्गत असंगठित क्षेत्र क्षेत्र के कामगारों की संपूर्ण जानकारी उपलब्ध रहेगी। e sharm card के तहत रजिस्टर्ड होने के बाद असंगठित क्षेत्र क्षेत्र के कामगारों को केंद्र सरकार अर्थात राज्य सरकार द्वारा शुरू किए गए किसी भी योजना जो इन लोगों को सीधा लाभ दे सके सके का सुचारू रूप से संचालन करने में मदद मिलेगी, जिससे असंगठित क्षेत्र के कामगारों को सीधा और तेज़ी से लाभ मिल पाए। यानी कि जो असंगठित कामगार लोग हैं उन्हें e sharm card से जोड़कर सरकार इस योजना का जो जो जिनका जिनको योज रोज़गार नहीं मिल पाता है उन्हें जोड़ने का और उनके उनका जो डाटा है उन्हें इकट्ठा कर कर उन्हें इस लाभ को उठाने के के लिए इकट्ठा कर रही है। तो डियर फ्रेंड्स, इसमें योजना का नाम देख सकते हैं, शुरू किया गया ई श्रम योजना, यानी कि ई श्रम योजना किसने शुरू किया? केंद्र सरकार द्वारा इसे सरकार ने इसे प्रस्तुत किया। संबंधित विभाग इसमें कौन कौन से हैं? श्रम एवं रोजगार मंत्रालय, यानी कि इसमें श्रम और रोजगार का जो इसमें एम्प्लॉयमेंट जो होंगे काम करेंगे। लाभार्थी देश के सभी असंगठित क्षेत्र के श्रमिक, यानी कि जो असंगठित क्षेत्र हैं जिन्हें काम की बहुत ज़रूरत है वह इसमें भाग ले सकेंगे। इसमें लाभ क्या मिलने वाला है? पंजीकरण के पश्चात सभी सरकारी योजनाओं का सीधा लाभ, यानी कि सीधा लाभ उन कामगारों को मिलेगा या उन कामगारों के खाते पर इस इसमें सीधा जो पैसा है वो सीधे उनके अकाउंट से अकाउंट में आ जाएगा। उद्देश्य देख सकते हैं असंगठित, इसका उद्देश्य क्या है e sharm card का? असंगठित क्षेत्र के कामगारों का राष्ट्रीय स्तर पर डेटाबेस इकट्ठा करना, यानी कि जो उद्देश्य है, जो असंगठित क्षेत्र हैं जिन्हें काम की बहुत सारी ज़रूरत है लेकिन उन्हें काम समय पर नहीं मिल पाने के कारण वह काफ़ी बेरोज़गारी की की दिशा में जूझ रहे हैं, तो उन्हें इकट्ठा कर कर उन्हें उनका डेटाबेस जो है इकट्ठा करके उन्हें रोज़गार दिलाना सरकार का सिर्फ यही उद्देश्य है। अब देख सकते हैं उद्देश्य इसका, योजना लॉन्च जो हुई यह हुई है अभी 2021 में। आवेदन के प्रकार जो हैं ऑनलाइन ऑफलाइन माध्यम से, यानी कि आप इसे सीएससी सेंटर केंद्र से भी आप इसे ऑनलाइन करा सकते हैं या नज़दीकी किसी भी जो रिटेलर हैं वह आपका इस कार्य को कर देंगी। ऑफिशियल वेबसाइट इसकी जो है H T T P S oblique W W W E E Shram government in पर क्लिक कर कर आप registration कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, इसी तरह की नई नई वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिए। तो आपको मिलते हैं नई और नई टॉपिक के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you, bye bye, take care.